कि चलिए स्वागत करता हूं आपका अपना यूट्यूब चैनल में चलिए मैं हाजिर होगे एक नया सेशन लेके आज हम पढ़ने वाले देखने को मिल जाता है यानी दो कोशन तो अपने अराम से देखने को मिल जाते है अब बहुत इजी कोशन होते हैं विलकुल त्ययूरी और कंसेप्ट पूरा हम देखेंगे किस तरка से निकाला जाता है सबसे पहला पक्रेंगे माद देखो माद क्या होता है माद वही होता है माद और और औसब में कोई डिफरेंस नहीं होता है माद बोले या औसब बोले ये बात वही होता है क्या होता है औसब भी माद क्या होता है सभी संख्याओं का योग बटे में सभी संख्या है यानि जितनी भी संख्या दे जाए एक दू तिन अगर ये तिन संख्या दे जाए और हमसे पुछा जाए कि इसका माद क्या होगा तो आप क्या कीजिएगा सभी संख्याओं को जोड़ दीजिएगा और ये संख्या जितनी होगी एक दो तिन ये संख्या तिन से भाग दे एक दो तीन का माध्य क्या होगा तो आप इसका माध्य होगा या आप से ढहले पूछा जाएं कि पाद माधिका पढ़ेंगे उसके बाद बहुलऑ पढ़ेंगे उसके बाद परिशर, यह हम आपके लाँ तक бер Rise फॉर्मूला होता है और यह फॉर्मूला ुब्लC pin कहीं बार पूछा जाचुका है त刘 Old फॉर्मूला भी पूछा जाता है ठीक है यह देखेंगा उसका अधर विचलन गुनाग मानल विचलन पॉटसरल पॉटसर और बहुला यह सारे चीज हम देखने वाले बिल्कुल एक्जामपल के साथ तो चलिए अगर आप हमारे चैनल पे नहे हैं तो चैनल को सब्स्ट्राइ कि 4,5,6,9,5,7 का माद क्या होगा तो अभी हमने क्या जाना है जान लेते हैं कि माद बराबर क्या होता है माद बराबर होता है सभी संख्याओं का सभी संख्याओं का योग यानि जो भी संख्या प्रश्म में दिया रहा है सभी संख्याओं का योग यानि कि सभी संख्याओं का जोर बटा सभी संख्या यानि जितना भी संख्या दिया रहा है जितना भी संख्या दिया रहा है तो चलीज यहाँ पे सभी संख्या का योग पहले देखेंगे पहले संख्या क्या है तो 4 प्लस, 5 प्लस, 6 प्लस, 9 प्लस, 5 प्लस, 6 प्लस, 7 ये सबी संख्याओं का योग हो गया अब कितने संख्या इसको भीनेंगे 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ये संख्या कितनी है? 7 बस इससे भाग देंगे हमारी संख्या आ जाएगा 4, 5, 9, 9, 6, 15, 15, 9, 24, 25, 29, 29, 35 35, 35, 35, 42, क्या हो जाएगा? 42 बटा, 7, यानि कि 7 से 42 कर जाएगा 6 बार में तो हमारा अंसर क्या आ जाएगा? 6 हमारा अंसर आ जाएगा और यही हमारा क्या होगा? माद्य होगा तो आसर करता हूँ कि आपको माद बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा होगा यही होता है एक तो तरीका यह होता है एक इसको क्या बोलते हैं हम और सद को हम और सद का माध क्या होगा यह ग्रूप दी दो हजार अठारा वाला जो एक्जाम हुआ था उसमें यह पूछा गया प्रस्ण है तो हमने अभी क्या परहा है कि माध बराबर क्या होता है सभी संख्याओं का योग बट्ट सभी संख्या तो सभी संख्या क्या है तो चार प्लस एक प्लस एक प्लस छे प्लस दो प्लस सा वट्टर में कितना संख्या है एक दो तीन चार पांच छे वट्टर में छे अब इन संख्या को जो रहेंगे चारे पांच पांच छे छे बारण बारा तो चौदर 14,7,21 यानि कि क्या हो गया 21 बटा 6 अब 21 को हम 6 से भाग देने तो क्या हो जागा 24,18 क्या Cs गया 3,3 में तर समर्ण देंग तर जूरा आ जागा तो 6,5,3 यानि कि हमारा माध क्या हो गया माध हमारा हो गया 3.5 तो option कौन सा सही हो जाएगा तो option B वी हमारा सही अंसर हो जाली माद हमने देख लिए अब क्या देखते हैं मादि का मादिका क्या होता है तो हम देखने वाले हैं मादिका के सबसे पहले क्या करना है देखिए माधिका कैसे निकालेंगे तो सबसे पहले जो भी संख्या दिया रहे यहां लिख लेजे कि जो भी संख्या जो भी संख्या दिया रहे उसे आरोही करम में सजाएं सबसे पहले काम करना है कि दीव हुई संख्या को आरोही करम में सजाना है उसके बाद देखना है कि वो संख्या संख्या होगी वही माधिका होगी अब देख्यों हमने एक दो टीन संख्या लिख दिया यह 1 2 3 विसम संख्या है यानि कि 3 है तो विसम है तो अगर इसमें पूछा जाए कि माधिका कों होगी तो बीच वाली संख्या होगी तो हमारा दो माधिका हो जाएगा ठीक है? अगर संख्या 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 है एक, दो, तीन, चार ये सब चार संख्या है तो क्या है? संख्या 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 है तो ये बीच वाली दोनों संख्या को क्या कीजिए? जोड देजिए तो 2 पलस 3 5 इसे 2 से भाग दे दिजिए तो ये क्या हो जाएगा 2.5 वो माधिका हमारा क्या हो जाएगा 2.5 बस यही चीज इसमें ध्यान देना है सबसे पहला काम करना है जो भी संख्या दिया रहे उसे आरोही करम में सजाना है अब माल यह दे दिया 5,6,4,3,2 यह संख्या दे दिया हमसे पूछा है कि इसका माधिका क्या होगा तो माधिका इसे हम कैसे निकालेंगे पहला केस हमारा क्या है कि आरोही करम में सजाना है जाक करना है, क्या करना है, बढ़ते हुए करम में सजाना है, यानि कि सबसे छोटका पहले उक्राबाद उक्रा से बरका, वयसे ही सजाना है, तो इसको हम अगर आरोही करम में सरयाएंगे तो कैसे सरयाएंगे पहले दू फिर तीन फिर चार फिर पांथ फिर छे अब तो एक, दो, तीन, चार, पांथ यह क्या है विशम संख्या है तो विशम संख्या के केस में दू गहिने से छोड़ देना है अहाँ जो वीच वाला हो हो जाएगा वही माधिक हो जाएगे बात को समझ गये जहां करें तो हमारा concept और क्लियर होगा तो इसको question के माधियम से और हम देख लेते हैं और question हम करेंगे जो Also पूछा गिछानी करें है प्रणी कें एक जब सब्सक्राइब करने अगर यह बिदियों अच्छा लगे तो आप लाइक जरूर करें चलिए अगला कोश्चन देखते हैं माधिका से रिलेटर कोश्चन है कोश्चन क्या कर रहा है कि 3-9-12-11-88-9-76 आंकरो का माधिका क्या होगा यह NTPC में पूछा गया प्रस्न है तो देखिए यहां सबसे पहले हम क्या करेंगे इन्हें सबसे पहल काम हमारा है सजाना है तो आरह सबसे छोटका कौन है तीन है तो तीन एकरा से छोट बरका छोट दिख रहा है इससे बरका हमको दिख रहा है साथ तो साथ उसके बाद आठ दूग है तो आठ दूगो आठ दूगो हो गया नौ भी दूगो है तो नौ को दूगो लिख देंग एक, दो, तीन, चार, पान, छे, सार, आठ, नो मामला तो हमारा सेट है जो बीच में होगा वही हमारा माधिका होगा चार वहने से गिनके छोड़ेंगे बीच में कौन आ गया? बीच में आठ आ गया तो माधिका हमारा क्या होगा? बीच वाला संख्या तो अप्शन C हमारा सही आंसर हो जागा ये भी संख्या वाला केस है अगर संख्या रहा था तब क्या होता? तो आईए हम संख्या अगर होगा तो क्या होगा? उस पे भी हम एक प्रसुन कर लेते हैं अगला कोशन देखते हैं माधिका इन कोशन है देखिए 5 4 10 3 3 4 7 4 6 5 का माधीका क्या होता है तो माधीका वही होता है सबसे पहले माधीका के लिए हम क्या करते हैं और वो ही करण में सयाते हैं पाला काम हमरा क्या है कि आरोही करमिध्धी वैसंख्या को आरोही करम में सयार देना अब सबसे छोटका क्या है सबसे छोटका तीन दिख रहा है क्लिक लिए तीन गोए Zoe theo फिरे चार के बाद selanga फिर द॥िर फांस हमारे पास दो गोई जो कि देए ठिन ड़ना है तो एवा इसाट एवा है और किया है दस नो दो चार में इस चले में च्छार उन्त यह थो क्या बता है अगर संख्या सम हो तो दोनों बीच वाले को पकरना है तो आना है भाईया तु बाहर आ और दो से भाग लग जा तो चार पक और पांच जो रहेंगे नो नो बटा दो यानि कि साड़े चार यानि कि 4.5 हमारा आंसर हो जाएगा तो option B हमारा सही आंसर हो जाएगा अगर संख्या संख्या में दिया रहा है सन तो थोरा सा धिक्कत होता है इधर से जो चले ये पिछ जो बच गया उन को बह्यां कि निता लिए उन को जो के दो से भार लगर दिए आपका अंसर या थी आप कहा, जाएगा आससा करता है अगला क्या है बहुलक क्या होता है बहुलक में सबसे ळिजी है बहुलक इसे एङलिस में हमें बोलते हैं मोड क्या बोलते हैं मोड यह होता है जो संख्या सबसे ज्यादा वारा है माले जो संख्या एक दो दो पांच तीन दो चार इसमें अगर हमसे पूछा जाए कि वहूलक क्या है तो जो संख्या सबसे ज़्यादा बार आती है वही बहुलक कर लाता है यानि कि मोड कर लाता है अब इस में देखिए दो कितना बार है दो दो बार एक तीन बार यानि कि सबसे ज़्यादा बार क्या आया है सबसे ज़्यादा बार दो आया है कितना बार तीन बार तो बहुलक यही हो जाएगा यानि कोई किसी भी संक्या में सबसे ज़्यादा बार बार रिपीट कर रहा है वही बहुलक होता है ठीक है अगर हमसे पूछा जाए अगर मैं आपसे पूछू कि तीन 3,4,5,4,2,3,4,2 इन सबी में बहुलक क्या है तो आप क्या कहेंगे आप देखेंगे 3,2 वार है,4,3 वार है,2,2 वार है इसका मतलGO है सबसे ज़्यादा बार कौन संक्या है तो सबसे जादा बर चार है तो बहुलग क्या हो जाएगा यह चाही हमारा बहुलग हो जाएगा बहुत इजिए बहुत सिंपल कोश्चन आता है इससे इससे कुछ नहीं आता है संख्या आपको दे दिया रहेगा थुरा सा संख्या लंबा दे जेता है माने जिब बारह को आपको थोड़ा सा संख्या है 3-4-5-6-7-8-9-3-2-4-5-3, ठीक है, अभी इतना लंबा संख्या दे तो आपको देखना पड़ता है, कोई कोई संख्या 2-2 भार दे जेता है, ठीक है, कोई 3-4 पार देता है, अगर इतना वरा संख्या हमको दे जिया, 12-3 4 5 6 7 9 10 11 12 13 14 है और हम इसमें पूछे कि हमारा बहुलख क्या है तो आप क्या कहिए कै आप देखिएगा कि 2 3 टीन एक दो बार है 1 बार 2 बार 3 3 बार है एक 4 बार पांच कितना बार है दो बार है तो आप देखेंग सबसे जादर कौन है तो सब ज्यादा कोशन करने की जरूरत नहीं है कि बहुत इजी चीज है तो चलिए अगर हमसे कोशन पुछा जाए तीन बार चार छो आठ पांथ चार तीन चार आंकरों का बहुलों क्या होगा यह भी एंटी पीसी में पुछा गया प्रस्म है तो हम देखेंगे कि सबसे ज्यादा ब कि बढ़र चार हमें देख रहा है एक दो इसके चार कितना बार दिख रहा है तो बहुलों क्या हो जाएंगा 4 हो जाएंगा तौप्षन यह हमारा सही अंसर हो जाएंगा इस पर ज्यादा कोशन करने की जुरत नहीं जीजी कोशन आता है इस से ऑईसे कोशन आपको देखने मेने आफ पूछ ने पूछा जाता है ठीक है और एक और चीछ इससे बहुलक से बहुलक से ज्खेंब wheat कोर्फ घयो ऑगय कि अम ऑगे करने वाले इसके एक कोश्चन आपका बहुलक 12 15 15 16 18 13 का रेंज बहुलों तथा माधिका माधिका ग्यार करना है अब देखिए रेंज क्या होता है हम चान देते हैं रेंज बराबर होता है maximum minus minimum यानि कि बरका minus छोटा यानि कि बरा में से बरा संख्या minus छोटा संख्या यानि कि जो बरा संख्या होगा उस में से छोटा संख्या को minus कर देंगे तो हमारा क्या आ जाएगा रेंज आ जाएगा ठीक है तो चलिए रेंज यहाँ पर सबसे पहले कोशन पूचाए कि रेंज क्या होगा तो रेंज हमारा क्या हो जाएगा बरका माइनस छोटका है अब इन सभी संख्याओं में सबसे बड़ा संख्या कौन है तो सबसे बड़ा संख्या क्या है बड़ा संख जब रेंज हमारे पास नो आ गया अब पहला कोश्टन ही रेंज पुछा है तो देखेंगे न तो आप्षन में पहला रेंज दिया क्या है नो है हमारा नो आ गया तो आगे हमें बढ़ने की जरूरत ही नहीं है स İ audio- à-айт करूकर ही झमारा आंसर है जब ही निकाल लिए ऑो रेंज में पहले cable मिह नो दिया है बाकि सुप किसे जुरूरत नहीं है के ऐरेला हम टाइम ट्रीश करने के हमारा आंसर नहीं होगा नहीं नहीं पुछा कि बहुलक क्या होगा बहुलक मतलब कि जोंट संख्या सब से ज्यादा वार हो इन सौने संख्या में सब से ज्यादा कौन है तो हम देखेंगे कि तेरा नौर यह तो ऑगा है अब हम क्या देखते हैं कि मा दिका कैसे निकाले तो मा दिका के लिए क्या सर्थ होता है तो माधिका के लिए सर्थ होता है कि सबसे पहले आरोही करम में सजाना तो इन संख्याव को क्या करेंगे आरोही करम में सजाएंगे तो सबसे छोटका कौन इन सबी में तो सबसे छोटका बारा, बारा के बाद तेरह, तेरह कितनी बार है तो दो बार तेरह है उसके बाद क्या है चोदा उसके बाद 15 के बाद 16 से बढ़ा है और 18 से बढ़ा है 21 अब Australis इस उस्था ब mateix भी नंगे 1 2 3 4 5 6 7 8 अब यह सनख्य क्या अब यह संख्या क्या है सम है जब सम है तो तीन गो इधर से चलेंगे और तीन वह इधर से चलेंगे और बीच वाले संख्या जोल के राग देंगे तो बीच वाले संख्या क्या 14 15 वट्टा दू यानिकी यह हो जायागा 14.5 तो हमारा माधी का क्या हो जाएगा 14.5 option में यहाँ सबसे ज्यादा बार दिया जए वह संख्या बहुलक होता है और और माजिक्या निकालने के लिए सबस्पर पहले आरोही करम में सजाते हैं अगर वह संख्या संख्या हो तो बीच वाली संख्या लेकर दो से भाग देते हैं और वह वी संख्या हो तो बीच वाली संख्या हम ले लेते हैं वह हम देखते हैं मानक बिचलन और परसरन का जो रिल होता है तो दूसरा इजली आप निकालने के पर ता है यह मोड में होता है जब कोई भी चीज को बहर निकालते हैं कि इसमें से नेगेटिव कोई चीज नहीं निकलेगा जो निकलेगा तो देखिए कभी-कभी पूछता है ना मानक बिचलों तो अपस्वाइसे ही दिया रहता है क्या कर जाता है मानक बिचलों क्या होगा मानक बिचलों क्या होगा हमने दे दिया है और कितना है यहां को पर्सराइल लिख देते हैं कि पर्सराइल वराबर नौ है और ऐब सभी-कभी-कभी-कभी-कभी-कभी-कभी-कभी-क-ख अगर यह आपको नहीं दिखा प्लस मैनस तीन और तीन तो कहिएगा एकदम देखना ही देखना है एकदम दिखता है हर बार दिखता है जितना भी बुक उठा लीजेगा अगर मानक बिचलन पूछ रहा है और पर्सरन आपको दिया गया है न तो अपसर में वो तीन होगा थे कि pacers 10 जरूर करता है यहीं रहता लेकिन मानक बिचलन एकदम पॉजिटिफ में होता है उसमें प्लस मैनस कोई नहीं रहता है पॉर्प rectangle क्या होता मोड में कहा है यहां से निकलता प्ल तो मानक बिचलन का मान क्या होता है अब देखिए अगर हम इन दोनों का इसक्वाइर कर दें मालेजिए अगर हम इसक्वाइर करें तो यह क्या हो जाएगा सब्सक्राइब तो पर्सरल बराबर क्या हो जाएगा इसक्वाइर बस भेज़ित आपको याद रखना है अगर आप एक चीज़ भी याद रखते हैं कि मानक बिचलन बराबर अंडरूट परसनल होता है तो अगर आप स्कॉयर करते हैं स्कॉयर करते हैं परसनल आजाएगा आहिए इस पर भी कुछ कोश्चन कर लेते हैं ताकि कंसेप्ट हमारा और भी क्लियर हो जाए और बिल्कुल सब्सक्राइब क्या है तो यह डरा बिटाट का मानक बिचलन बराबर क्या होता है अंडरूट परसनल क्या होता है अंडरूट परसराल और यह mostly अंडरूट परसरानग स्कॉत लेकिन आप पर करना है अगर पर सरण उन्चास हो तो इसका आंसर आप हमें कमेंड बॉक्स में दें इसका मानट बिचलन क्या होगा एक प्लॉस मानद साथ बी प्लॉस C उंचास D आपका हो जाएगा 6.5 तो इसका उंचास परसरों अगर उंचास हो तो मानद बिचलन क्या होगा अप्शने प्लॉस मानद साथ अप्शने से उंचाथ अप्शने 6.5 ये इसका आंसर आप कमेंड बॉक्स में जरूर निकालना है यदि एक जन संख्या का मानग विचलन साथ हो तो परस्रन क्या हो जाएगा यह भी एंटी पीसी में तुछा गया प्रस्रन अब जह में क्या जाना है हम यहीं जानते हैं कि मानग विचलन बराबर एद आद आप इस चीज को याद रखे सब्सक्राइब वराबर परसरांड तो 7 का है क्या होता है 7 के इस पर हो जाता है उन्चास हूं जाएगा अब बताइए ऐसा प्रस्ण आप देख की कर सकते हैं विल्कुल आको बस याद होना चाहिए मानत बीचलान साथ है पुछ रहा है तो 7 साथ न्चास हो जाएगा अगर हम आपसे पूछ कि मानक बिचलन 6 हो तो परसरन क्या होगा मानक बिचलन 6 हो तो परसरन क्या होगा इसका आंसर आप कमेंट बोक्स में दे अगर मानक बिचलन 7.54 तो इसका परसरन क्या होगा इन दोनों आंसर का कमेंट बोक्स में आप आंसर दे बात कर लेते हम वीचलल गुनांग क्या होता है वीचलल गुनांग यह भी बहुत इजी चीज़ें बस एकार में इसको समझ जाए है क्षच जो होता है वह आपको question के होता है क्या होता है मानक बिचलंग मानक विजलन बट्टा माध बट्टा माध गुना 100% यह % के फॉर्म में दिया रहता है इसको आप 100% लिखे है यहाँ पर सो लिख दीजिए तो भी आपका चले गा यह पूछता है अगर विजलन गुना पूछता है तो आपको परसेंटेज फॉर्म में पूछता है बस विजल जब हम कोश्चन करेंगे तो आपको एक तरीक्या बता देंगे कि कौन उपर आएगा कौन निचे रहेगा अगर भूल भी जाएंगे तो उससे आप इजली कर पाएंगे तो चलिए इस पर कुछ कोश्चन एक दो कर लेते हैं चाटी आपका कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा अग भिचरन गुनानक बराबर क्या होता है मानक बिचलन बॉझन प्रसम क्या दिया गया है मानक बिचलन कितना है तो पांच है और माद कितना है 15 है गुना 100 क्या हो जागा 55 कर जाएगा तीन बार में और 300 बटा तीन यानि 100 बटा तीन को हम क्या लिख सकते हैं 33.33 परसेंट लिख सकते हैं तो option C हमारा सही answer हो जाएगा अब देखिए concept मैं आपको यहां बता देता हूँ कभी अगर यह formula भूल गया है कि विचलन गुनाइंग पराबर मानख बटा विचलन होता है मानख विचलन या मानख विचलन वटा माद होता है तो आप कैसे समझेंगे कोन उपर रहेगा कौन निचे रहेगा कुछ नहीं देखिए माद और मानख विचलन अगर दिया रहा है तो सबसे बड़ा संख्या होगा सबसे बड़ा संख्या क्या है पंदरा है तो पंदरत चला आएगा नीचे इससे जो छोटा रहेगा वह उपर रहेगा हर केस में इस टाइप के प्रस्ट जितना भी पूछा जाते है तो सबसे सबसे बड़ा संख्या नीचे तो सबसे बड़ा संख्या क्या है तो असी को निचे लिख दिये उससे छुटका ऊपर लिख दिये आए इस 100 से गुणा करना तो हम पूरत है काए कि परसेंटेज में ऐस सा रव पूछरा है तो सू सो में जए उसस कड़ जायेगा 20 बार वह यानिetta यान Lahine कितना हो अगर बंटम का माद 121 है मानक विचलन 11 है तो आपका विचलन गुना क्या होगा उसका आंसर आप हमें कहा देंगे कमेंड बॉक्स में लिखेंगे ठीक है कोश्चन है कि 10 11 9 11 9 का मानक विचलन क्या होगा तो इस तरह का प्रस्म को आप कैसे करेंगे जब इस तरह का प्रस्म को कोई संख्या देदे मानक विचलन पूछ रहा है तो यहां तो आपको परस्म दिया नहीं है इसका मतलब है कि सबसे पहले इसका हम क्या करेंगे सबसे पहल 11 plus 9 plus 11 plus 9 संख्या कितना है एक दो तीम चार पांच ये हो जाएगा 10 119 20 119 20 40 अधों 50 वता पांच 50 वता पांच यानिकी 10 अब हम परस्रॉन कैसे निकालेगे परस्रॉन हम कैसे निकालते हैं कि माध वादी संख्या में से जो दी गई संख्या होती है उसको माइनस करके उसका स्क्वाइर करते हैं माद में से ये वाली संख्या को माइनस करेंगे और उसका स्क्वाइर करेंगे तो 10 में से 10 गया क्या हो जागा 0 00 dar dels में से 11 खेया माइनस एक मारी से क्वाइर नहीं लगित जितना सप्रोटर संख्या है उससे इसुंत भी फाग देनेंगे क्या आगया एक दो एक एक दो तीन एक चार यानि कि परसरन हमारे पस क्या आगया चार बटक पांच आगया जब हमारे पास परसरन आगया तो हम मानक विचलन नहीं निकाल सकते हैं बिल्गल निकाल सकते हैं कि मानक विचलन पराबर होता है अंडरूट परसरन क्या होता है अं यानि कि अगर कि यह संक्या देए तो आप इसी तर्चे से निकाले इसके दा कोश्शन देखने कोश्चन है यदि माधि का बारह और माधéch्य आठ हो तो बहूलग क्या होगा यह अंतिम कोश्चन है हमने क्या देखा था कि बहुलक बराबर बहुलक बराबर तीन गुना माधिका तीन गुना माधिका माइनस दो गुना माधिका यही हमने फॉर्मुला देखा था कि बहुलक बराबर तीन गुना माधिका माइनस दो गुना माधिका अब कहिएगा इस वर वहलोग बरावर तीन गुना माधिका, दो मैनस माद हम कईसे याद रखेंगे, अगर भूल भी जाएंगा न तो याद रखिएगा, है माधिका में बहुत बड़ा है, इससे तीन से गुना होगा, अब माध बरा छोटा है, तो उसे दूरा है, जानि बरक देड़े अगर आपसे मद्म पूछे तो यह क्या होजाएगा अगर माद पूछता है तो अगर इधर माद लेकर आएंगे तो यह हो जाएगा दो गुना माद बडराबर इस बहुलक को उद्र भेजना होगा त Raum गुना माधिका माइनस बहुलक हो जाएगा तो यहां से क्या हो जाएगा आप माधिका माद निकाल सकते हैं इसके संख्या से दो में भार लब जाएगा यह आपका माध हो जाएगा अगर माधिका यहां से पूछ ले तो माधिका क्या होगा यहां तीन गुना माध इधर इधर चलाएगा तो उधर आएगा तो क्या आजाएगा वहुलक बराबर दू प्लस प्लस दो माद है ठीक है अब जब इस संख्या दोनों निकल जाएगा तो यह तीन चीज़ यहां से निकलता है ठीक है यह तीनों चीज़ को आप नोड कर लेंगे अगर आपको याद है तो अच्छी बात है तो चलिए इसको सौर्व करते हैं बहुलक हम से पूछा है यानि कि मोड तो मोड बराबर तीन गुना माधिका यानि कि तीन गुना 12-2-8 दो गुना आट तो बारत यह क्या हो कह ध्यां 37 68 base 36 20 हमारा सही आंशर हो जाएगा तो आशन 20 हमारा सही आंसर हो जाएगा तो चलिए आशा करता हूं आप स्ट्रीक्ला का जो सारत कोशें बताया हूं आपको बहुत अच्छे से समझ में आया होगा अगर मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक करें दोस्तों में सेर करें अगर आप हमारे चैनल पर नए है तो चैनल को सब्सक्राइब करें चले मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए जैए